Good evening students, YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में चंदेल शासक विद्याधर के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, चंदेलों के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले पढ़ लिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और चंदेल राजवंश को देखें तो आपको काफ़ी कुछ वहाँ पे मिलेगा। और जो भी वीडियो हम बना रहे हैं वो सारे के सारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः आप वीडियोस को ध्यान से देखिएगा। यदि आप लोगों ने YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें। और यदि कोई भी सुझाव आप लोगों के पास हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं चंदेल शासक विद्याधर का इतिहास। चंदेल शासक गंड के बाद उसका पुत्र विद्याधर शासक बना, जो 1019 से 1029 ईस्वी तक शासक रहा था। वह चंदेल शासकों में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। उसके शासनकाल की घटनाओं का उल्लेख हमें तत्कालीन लेखों तथा मुसलमान लेखों के विवरण से मिलता है। मुसलमान लेखक विद्याधर का नंद तथा विद्या नाम से भी उल्लेख करते हैं, अर्थात विद्याधर के अन्य जो नाम है वो नंद तथा विद्या भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। इब्न उल अतहर लिखता है कि उसके पास सबसे बड़ी सेना थी तथा उसके देश का नाम खजुराहो था, ठीक है। विद्याधर के राजा बनते ही महमूद गजनवी के नेतृत्व में तुर्कों के हिंदू राजाओं पर आक्रमण तेज हो गए, किंतु वीर चंदेल शासक विद्याधर तुर्कों से नहीं डरा और तुर्कों का बड़ी वीरता से सामना किया। 1019 ईस्वी में महमूद ने कन्नौज के प्रतिहार शासक राज्यपाल के ऊपर आक्रमण किया। राज्यपाल ने डरकर बिना युद्ध किए ही आत्मसमर्पण कर दिया था। जब विद्याधर को इस घटना का पता चला तो वह अत्यंत क्रुद्ध हुआ तथा उसने राज्यपाल को दंडित करने का निश्चय किया था। मुस्लिम लेखक इब्न उल अतहर बताता है कि विद्याधर ने कन्नौज पर आक्रमण किया तथा एक दीर्घकालीन युद्ध के बाद वहां के राजा राज्यपाल की इस कारण हत्या कर दी थी कि वह मुसलमानों के विरुद्ध भाग खड़ा हुआ तथा अपना राज्य उन्हें समर्पित कर दिया था। इस विवरण की पुष्टि अभिलेखों से भी होती है। ग्वालियर के कछवाहा नरेश चंदेलों के सामंत थे। इस वंश के विक्रम सिंह के दूब कुंड लेख, जो 1088 ईस्वी का है, से पता चलता है कि उसके एक पूर्वज अर्जुन ने विद्याधर की ओर से युद्ध करते हुए कन्नौज के राजा राज्यपाल को मार डाला था। चंदेल वंश का एक लेख महोबा से भी मिलता है, जिससे भी विद्याधर द्वारा राज्यपाल के मारे जाने की बात पुष्ट होती है।
राज्यपाल का वध करने से विद्याधर की ख्याति चारों ओर फैल गई तथा वह उत्तर भारत का सार्वभौम सम्राट बन गया था। कन्नौज में विद्याधर ने अपनी ओर राज्यपाल के बेटे त्रिलोचनपाल को राजा बनाया तथा उसने विद्याधर की दीनता स्वीकार कर ली थी। किसने? त्रिलोचनपाल ने, ठीक है। अन्य हिंदू राजाओं ने भी विद्याधर का लोहा मान लिया था। यह महमूद गजनवी को खुली चुनौती थी जिसका सामना करने के लिए वह प्रस्तुत हुआ। चंदेलों पर महमूद गजनवी का पहला आक्रमण 1019-20 ईस्वी में, ठीक है। 1019-20 ईस्वी में चंदेलों पर महमूद गजनवी का प्रथम आक्रमण हुआ था। मुस्लिम स्रोतों के अनुसार दोनों के बीच किसी नदी के किनारे भीषण युद्ध हुआ, किंतु इस युद्ध का कोई परिणाम नहीं निकला था। इस युद्ध में विद्याधर ने राजनीतिक सूझबूझ का परिचय दिया तथा रात्रि के अंधकार में युद्ध स्थल उपयुक्त न होने के कारण अपनी सेना को हटा लिया। महमूद गजनवी भी गजनी वापस लौट गया। महमूद गजनवी का चंदेलों पर दूसरा आक्रमण 1022 ईस्वी में। महमूद गजनवी ने 1022 ईस्वी में चंदेल शासक विद्याधर पर दूसरी बार आक्रमण किया। सबसे पहले उसने ग्वालियर के दुर्ग का घेरा डाला जो चार दिनों तक चलता रहा। अंत में दुर्गपाल ने 35 हाथियों की भेंट कर उससे पीछा छुड़वाया। उसके बाद उसने कालिंजर के दुर्ग का घेरा डाला। शक्ति तथा अभेद्यता में वह दुर्ग संपूर्ण हिंदुस्तान में बेजोड़ था। ऐसा लगता है कि महमूद दुर्ग को जीत नहीं सका तथा दोनों में संधि हो गई थी तथा महमूद गजनवी मजबूर होकर गजनी वापस चला गया। इसके बाद उसने चंदेल राज्य पर आक्रमण करने की दोबारा हिम्मत नहीं करी तथा विद्याधर और महमूद गजनवी दोनों के बीच मित्रता के संबंध स्थापित हो गए। दोनों के बीच ये मित्रता एक हजार उनतीस ईस्वी तक बनी रही थी। महमूद गजनवी के अलावा चंदेल शासक विद्याधर ने मालवा के परमार शासक भोज तथा कलचुरी शासक गांगेय देव को भी पराजित किया था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि विद्याधर अपने समय का महान शासक था। उसके पितामह धंग ने जिस विशाल साम्राज्य का निर्माण किया था, विद्याधर ने अपने वीरतापूर्वक कृत्यों द्वारा उसे गौरवान्वित कर दिया। इस प्रकार धंग तथा विद्याधर चंदेल शक्ति के आधार स्तंभ तथा साम्राज्य निर्माता थे।
अब देखिएगा विद्याधर के बारे में कई महत्वपूर्ण बातें हैं। विद्याधर चंदेल वंश का सबसे प्रतापी राजा था, जिसने खजुराहो का कंदारिया महादेव मंदिर बनवाया था। मुसलमान लेखक उसको चंद्र एवं विद्या नाम से पुकारते हैं। वह अपने दादा के समान वीर और कुशल शासक था। अली इब्न उल अतहर के अनुसार विद्याधर के राज्य की सीमा भारत में सबसे बड़ी सीमा थी। उसके समय चंदेलों ने कलचुरी और परमारों पर विजय पाई और 1019 तथा 1022 में महमूद का मुकाबला किया। 1019 में महमूद गजनी का विद्याधर से युद्ध होता है, जिससे महमूद गजनी को विद्याधर से संधि करनी पड़ी। कुछ किले विद्याधर को दे दिए। विद्याधर ही अकेला ऐसा भारतीय नरेश था जिसने महमूद गजनी का सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया था। ठीक है, तो देखिएगा जो चंदेल शासक विद्याधर है वह एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। अतः ये वीडियो आप बार बार देखें और यदि कोई भी सुझाव आप लोगों के पास या जो भी हिस्ट्री से संबंधित हो या फिर और कुछ आपको कहना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।